यह कहानी शुरू होती है चंपापुर नामक एक गांव से, जहां पर पीयूष नाम का एक लड़का अपने alien दोस्त कोको के साथ रहा करता था। कोको और पीयूष एक जादुई पत्थर की रक्षा करते थे। प्लूटो ग्रह पर रहने वाला एक बहुत ही खतरनाक alien राका उस पत्थर को प्राप्त करना चाहता था। राका। जिम्बोला प्रकट हो, जिम्बोला प्रकट हो, मुझे तुम्हारी जरूरत है, प्रकट हो जिम्बोला। तभी जिम्बोला जादूगर वहां प्रकट हो जाता है।
राका की जय हो, राका की जय हो। बोलिए राका, मैं आपकी क्या सेवा करूं?
जिम्बोला, मुझे जादुई पत्थर चाहिए जो कि पृथ्वी पर एक लड़के के पास है। जाओ वो पत्थर लेकर आओ, लेकिन ध्यान रहे वह पत्थर बहुत ही शक्तिशाली है और वो पत्थर उनके पास है, इसलिए तुम्हें अपनी शक्ति से नहीं बल्कि अपने छल से उसे लाना होगा।
जी राका, मैं ऐसा ही करूँगा। अब बस आप देखिए कि मैं क्या करता हूँ। बस आप मुझे उस लड़के की सारी जानकारी दे दीजिए।
ठीक है, मैं उसकी सारी जानकारी तुम्हारे दिमाग में भेज देता हूँ। फिर जिम्बोला गायब होकर वहां से पृथ्वी की ओर निकल पड़ता है। कुछ ही समय बाद वह पृथ्वी के एक जंगल में पहुंचता है।
अरे वाह, जितना सुना था उससे कई अधिक। ये पृथ्वी बहुत ही ज़्यादा सुंदर है। अब मुझे पीयूष के घर जाना चाहिए।
फिर जिम्बोला गायब होकर पीयूष के घर के पास प्रकट हो जाता है।
अब मैं अपनी जादुई शक्ति से देखता हूँ कि वो और कोको क्या कर रहे हैं।
कोको, कोको कहाँ हो, जल्दी यहाँ आओ। फिर कोको वहाँ आ जाता है।
क्या हुआ पीयूष, बोलो क्या बात है?
कोको, आज मेरे भाई छोटे का बर्थडे है, उसने हमें शाम को बर्थडे पार्टी में बुलाया है।
अरे वाह, तब तो मैं बिल्कुल जाऊंगा। मैंने आज तक कोई बर्थडे पार्टी नहीं देखी है।
हाँ हाँ, मैं तो यही कह रहा हूँ। ठीक है, हम शाम को चलेंगे। जिम्बोला।
बर्थडे पार्टी। हम्म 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 हम्म।
फिर जिम्बोला गायब होकर जंगल में पहुंच जाता है।
अब देखो मैं क्या करता हूँ। कीको, कीको, मेरे सेवक प्रकट हो।
फिर कीको वहां प्रकट होता है।
कीको सुनो, तुम्हें क्या करना है।
फिर जिम्बोला कीको को अपनी योजना बता देता है।
हाँ, मैं समझ गया कि मुझे क्या करना है।
फिर कीको एक इंसान का रूप ले लेता है। जिम्बोला।
जाओ, अपने काम में सफल होकर लौटना।
इधर पीयूष का भाई छोटे। इतनी देर हो गई, अब तक cake नहीं आया। पता नहीं cake वाला इतनी देर क्यों लगा रहा है, अब तक तो उसे आ जाना चाहिए था।
तभी कीको cake लेकर उसके कमरे में पहुंच जाता है। अरे तुम कौन हो? मैं cake वाला हूँ। तुम बिना पूछे अंदर कैसे आ गए? चलो जल्दी से cake रखो और जाओ यहाँ से। कीको वहाँ पर cake रख देता है और चला जाता है।
अब आएगा मजा।
वाह, cake आ गया, अब बस भैया के आने का इंतजार है। तभी अचानक वह cake बड़ा होने लगता है और फिर उसके बाद वह छोटे को अपने अंदर समा लेता है। कीको वहाँ प्रकट हो जाता है।
चलो मेरा काम तो हो गया, अब बस कोको और पीयूष के आने का इंतजार है।
कुछ समय बाद कोको और पीयूष वहाँ आते हैं।
आओ आओ, स्वागत है।
तुम कौन हो? मेरा भाई कहाँ है? छोटे कहाँ है? फिर कीको अपने असली रूप में आ जाता है।
तुम्हारा भाई इस cake के अंदर है, जल्दी से मुझे वो जादुई पत्थर दे दो वरना तुम्हारा भाई नहीं बचेगा। कीको, ये तो जादूगर जिम्बोला का सेवक है। कीको देखो, तुम ये अच्छा नहीं कर रहे हो, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। अगर तुमने कुछ भी किया तो मैं इसके भाई को मार दूंगा।
नहीं नहीं कोको, इसे कुछ मत करो, मेरा भाई, मेरा भाई।
तुम फिक्र मत करो, मैं इसे कुछ नहीं करूंगा, तुम्हारे भाई को कुछ नहीं होगा। ज्यादा बकवास मत करो, जल्दी से मुझे वो जादुई पत्थर दे दो वरना। मैं इसे जादुई पत्थर दे देता हूँ, अब हमारे पास कोई दूसरा रास्ता नहीं है।
फिर कोको उसे जादुई पत्थर दे देता है।
अरे वाह, आखिरकार मुझे ये जादुई पत्थर मिल ही गया। मालिक बहुत खुश होंगे। तुम्हारा भाई जल्द ही इस cake से निकल जाएगा।
फिर कीको वहाँ से गायब होकर चला जाता है। फिर छोटे उस cake से बाहर निकलता है। वह बेहोश होता है। अब क्या होगा कोको, वो तो उस पत्थर को लेकर चला गया।
चलो हम उसका पीछा करते हैं, अगर हम उसे रोक पाए तो।
तभी कीको वहाँ पर आ जाता है। अरे कोको देखो, ये तो वापस आ गया।
वो क्या है ना, वो वो मैं दरअसल मैं यहाँ कुछ भूल गया था।
कोको, कुछ तो गड़बड़ है।
पीयूष, बाहर बारिश हो रही है, कहीं ऐसा तो नहीं कि पानी इसकी कमजोरी है।
अगर ऐसी बात है तो हमें जल्द ही कुछ करना होगा। कोको, तुम अपनी शक्ति से इसके ऊपर पानी से वार करो।
हाँ तुमने सही कहा, ठीक है मैं ऐसा ही करता हूँ।
फिर कोको कीको के शरीर पर पानी से वार करता है।
नहीं नहीं।
फिर कीको देखते ही देखते खत्म हो जाता है और वो पत्थर उड़कर वापस कोको के पास आ जाता है।